भोपाल संभाग के कमिश्नर कविंद्र कियावत का सीहोर जिले में एक बार फिर सख्त रवैया देखने को मिला। निरीक्षण पर आए कमिश्नर ने राजस्व रिकॉर्ड संबंधी दस्तावेज खंगाले तो वहीं तहसीलदार की जमकर क्लास भी लगाई। इसके साथ ही उन्होंने जावर सीएमओ को भी तत्काल प्रभाव से भार मुक्त कर दिया। देखिए ये खास रिपोर्ट।
दरअसल कमिश्नर कविंद्र कियावत सीहोर जिले का निरीक्षण करने पहुंचे। वे सबसे पहले जिले की जावर तहसील पहुंचे, जहां उन्होंने जावर तहसील कार्यालय में बने IT centre का दौरा किया। इस दौरान रिकॉर्ड संबंधित खामियां भी मिली, जिसके चलते उन्होंने जावर तहसीलदार रत्नेश श्रीवास्तव की जमकर क्लास ली। इधर उन्होंने जावर सीएमओ को भी भार मुक्त कर दिया। फिर कमिश्नर आष्टा तहसील कार्यालय पहुंचे, यहां बने लोक सेवा केंद्र का निरीक्षण किया। यहां मिली कमी के चलते उन्होंने कलेक्टर अजय गुप्ता को पाँच हजार रुपए का जुर्माना लगाने का मौखिक आदेश भी दिया, जिसके बाद उन्होंने आष्टा तहसील कार्यालय के राजस्व न्यायालय प्रकरणों का निरीक्षण किया। कमिश्नर कविंद्र कियावत ने कहा कि समीक्षा बैठकों में भूमाफियाओं पर कठोर कार्रवाई के निर्देश सीएम शिवराज सिंह चौहान द्वारा दिए गए हैं। सीहोर कलेक्टर ने विस्तृत सर्वे करवाया है और पूरे सीहोर जिले में अनियमित विकास की घटनाओं को उन्होंने चिन्हित किया है। उन सभी मामलों में कठोर कार्रवाई की जाएगी।
आ, ये मात्र औपचारिकता का विषय नहीं है, ये अत्यंत गंभीर विषय है कि व्यक्ति अपने जीवन में छोटी छोटी राशि संचित करके अपने आवास का एक सपना संजोता है और अवैध कॉलोनी के चुंगल में फंस करके वो अपने सपने को अपने सामने टूटता हुआ देखता है, तब उसको बड़ा आघात पहुंचता है। इस प्रकार की धोखाधड़ी को रोकने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने विगत दिनों कई समीक्षा बैठकों के अंदर इन भूमाफियाओं पर कठोर कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे। कलेक्टर सीहोर ने इस संबंध में सभी नगरीय क्षेत्रों और नगरीय क्षेत्र से लगे हुए ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर विस्तृत सर्वे करवाया है और पूरे सीहोर जिले के अंदर लगभग 250 ऐसे अनियमित विकास की घटनाओं को उन्होंने चिन्हांकित किया है। इन सभी प्रकरणों को चिन्हांकित कर प्रक्रिया के दायरे में लेकर के उन सभी मामलों के अंदर कठोर कार्रवाई की जाएगी ताकि आम जनता के साथ लोग धोखाधड़ी न करें।
कुल मिलाकर देखा जाए तो कमिश्नर ने स्पष्ट तौर पर कहा है कि भूमाफियाओं को बख्शा नहीं जाएगा, उन पर कठोर कार्रवाई की जाएगी। Bureau report, MP news, Sehore.